Hello everyone, welcome back to my channel, this side Siddhi. And आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है आपका बेबीलोनियन सिविलाइजेशन, यानी कि बेबीलोनियन सभ्यता के बारे में आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप चाहे बैचलर की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे आप पोस्ट ग्रेजुएशन, अंडर ग्रेजुएशन या आप किसी भी, या फिर इवनली आप इग्नू के भी स्टूडेंट्स हैं, तो वहाँ पर आपको ये टॉपिक देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप सभी की इतनी रिक्वेस्ट थी कि मैम बेबीलोनियन के ऊपर एक वीडियो लेकर के आई, तो आज मैं आप सभी के लिए बेबीलोनियन सिविलाइजेशंस पे ये वीडियो लेकर के आई हूँ। तो वीडियो के एंड तक बने रहना, आज की एक ही वीडियो में आपको ये सारी सिविलाइजेशन के बारे में क्लियर होने वाला है। इसी तरीके से हम आपके सुमेरियन सिविलाइजेशन हुआ, आपका असेरियन सिविलाइजेशन हुआ, इन सब के ऊपर मैं आगे वीडियोस लेकर के आने वाली हूँ। तो जितने भी स्टूडेंट चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि आगे आने आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। और चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज के टॉपिक बेबीलोनियन सिविलाइजेशन के बारे में। आपके World History का टॉपिक है। मैंने बहुत अच्छे खासे तरीके से आपको बाकी के भी सिविलाइजेशन पढ़ाया हुआ है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप World History की प्लेलिस्ट को जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं कि आपके एंशिएंट मेसोपोटामिया का जो एक एम्पायर है, जो आपकी सिविलाइजेशन थी, वो थी आपकी बेबीलोनियन सभ्यता। ठीक है, अब जैसे सबके माइंड में आता है कि मैम क्या ये सभ्यता जो है ये किस में आता है, कैसे होता है, क्या होता है, ये सारा कुछ आपको देखने को मिलता है। अब देखो यहाँ पर मैं अगर आप सभी को एक बात बताऊँ तो यहाँ पर आपको मैं ऑलरेडी मेसोपोटामिया पढ़ाकर आ चुकी हूँ। ठीक है, सभी ने अच्छे खासे तरीके से पढ़ा हुआ भी है। मैंने आपको बताया था कि जब हमने मेसोपोटामिया की सभ्यता पढ़ाया था मैंने आप सभी को, इसके अंदर मैंने आपको बताया था कि इस सभ्यता के अंदर टोटल आपको कितनी फोर सिविलाइजेशन के बारे में हम लोग पढ़ते हैं, जिसमें से पहला है आपका सुमेरियन सिविलाइजेशन, जो मैं आगे आने वाली वीडियोस में आपको सुमेरियन सिविलाइजेशन के बारे में डिस्कस करूंगी कि यहाँ पे कौन से मोनार्की सिस्टम में कौन-कौन से रूलर्स आए, किसने कहाँ तक एक्सपेंशन किया, वो सारा कुछ मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। उसके बाद आपको देखने को मिलता है अकेडियन सिविलाइजेशन। ठीक है, देन आपको देखने को मिलेगा आपका Babylonian Empire, जो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। और जो लास्ट है वो है आपका असेरियन एम्पायर। ठीक है, तो ये चार सब सिविलाइजेशन जो है वो आपकी मेसोपोटामिया की होती हैं, याद रखना। और यहाँ से भी सेपरेटली बहुत से स्टूडेंट के एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है, और अगर आप इग्नू के स्टूडेंट्स हैं तो यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता ही मिलता है। ठीक है, अगर आप इग्नू एम ए हिस्ट्री से कर रहे हो तो बेबीलोनियन का क्वेश्चन आपके एग्जाम में टेन मार्क्स में आता है।
लेकिन अगर आप वहीं बीए हिस्ट्री से कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको ट्वेंटी मार्क्स तक का देखने को मिलेगा। आप सभी की रिक्वेस्ट पर मैं ये वीडियो लेकर के आई हूँ। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलना। इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि आप नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर चाहते हैं, आप साथ साथ कमेंट करके बताते रहिए ताकि मैं आप सभी के लिए वो सारी वीडियोस चैनल पे लेकर आ सकूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज की क्लास को और समझते हैं हमारा बेबीलोनियन की सभ्यता। बहुत ही ध्यान से समझना। अभी मैंने आपको बताया कि आपके मेसोपोटामिया में आपकी जो प्राचीन मेसोपोटामिया की सभ्यता थी, पहले तो याद करो कि मैंने आपको एक चीज़ पढ़ाया था, वो थी आपकी सिविलाइजेशन। तो सिविलाइजेशन यानी कि आपकी सभ्यता बनने के कारण क्या थे, ठीक है। इससे पहले हमने देखा था लोग जो है खाना बदोशी थी, ठीक है, माइग्रेट कर रहे थे। अब जब सिविलाइजेशन बनी, इसके दो कारण मैंने आप लोगों को बताए थे। पहला मैंने आपको बताया था आपका एग्रीकल्चर यानी कि खेती, अगर क्योंकि आपके एग्रीकल्चर की शुरुआत होती है जिसकी वजह से लोगों ने सेटल होना शुरू कर दिया था। लोगों ने सेटल होना शुरू करा तो अब घर बनाएंगे, ठीक है। फिर उससे सेटल होने से बहुत सारी चीज़ें आपने देखी थी जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था। दूसरा था आपका मेटल यानी कि धातु। तो जैसे जैसे मेटल आपके आते गए, चीज़ें डेवलप होती गई, ऐसे आपको क्या हुआ, आपकी सिविलाइजेशन बनी। इससे पहले सभ्यता आपको देखने को नहीं मिलती। सिविलाइजेशन वो टाइम है जब आप रूरल से अर्बन एरिया की तरफ आते हो, ठीक है। जब मैंने आपको कराया था कि आपके मेसोपोटामिया, हड़प्पा, इजिप्ट और ये चाइना, ये चार सभ्यता आपको देखने को मिलती है। और जिसकी ये किसके अंदर आती है, आपके कांस्य युग में यानी कि ब्रोंज एज में ये चार सिविलाइजेशन हम पढ़ते हैं, जो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। अगर आपने सारी वीडियोस नहीं देखी है तो जा करके चेकआउट करो World History की प्लेलिस्ट, आपको ये सारा कुछ वहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो और इग्नू के स्टूडेंट हो तो आप mhi 01 की प्लेलिस्ट को चेकआउट करना, वहाँ पर ये सारी वीडियोस आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो मैंने आपको पढ़ाया था उस समय कि आपकी जो मेसोपोटामिया की सभ्यता है, यहाँ पर ये सभ्यता जो है, क्योंकि अब सबका जो मेन ऑक्यूपेशन है, मेन जो यहाँ पर सबका काम है वो था आपका एग्रीकल्चर। तो यहाँ पर आपको खेती कर रही है तो उसके लिए आपको एक जगह सेटल होना पड़ेगा। और सेटल होने के लिए आप ऐसी जगह कोई ढूंढोगे जहाँ पर आज जो, जहाँ पर आपकी जो लैंड हो वो क्या हो, आपकी फर्टाइल, ठीक है, क्या हो आपकी फर्टाइल हो, उपजाऊ हो, तभी जाके आप वहाँ खेती कर सकते हो। तो हमने ये चीज़ देखी थी कि आपके मेसोपोटामिया के जो लोग हैं वो कौन सी रिवर के पास सेटल हुए, क्योंकि आप फर्टाइल एरिया वहीं पर होगा जहाँ के आसपास आपकी क्या होंगी, नदियाँ होंगी, वहीं के आसपास की ज़मीन यानी कि लैंड आपकी क्या होगी, उपजाऊ होगी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें आपके जो पूरे मेसोपोटामिया के जो लोग हैं कौन से रिवर के पास जाके सेटल हुए थे, मैंने आपको पहले ही बताया था, यूफ्रेट्स और आपके टिग्रिस, ये मैंने आपको बताया था। ये दो रिवर के यहाँ पे आपको मेसोपोटामिया को देखने को मिलती है। और लैंड बिटवीन टू रिवर, आपके मेसोपोटामिया का मतलब ही क्या होता है, लैंड बिटवीन टू रिवर्स, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पर आपकी Babylonian Empire की शुरुआत देखो कब होती है, जब आपका जो अकेडियन एम्पायर है, ठीक है, ये जब ख़त्म होता है, इसके फॉल होने के बाद आपके दो एम्पायर पावर आते हैं।
ठीक है, आपके मेसोपोटामिया में जो साउथ में रूल करते हैं वो आपकी Babylonian Empire थी, और जो आपके मेसोपोटामिया के नॉर्थ में रूल करेंगे वो आपकी असेरियन एम्पायर थी। आज की वीडियो में मैं आपके साथ बेबीलोनियन करा रही हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आपको असेरियन एम्पायर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये आपका मेसोपोटामिया है, तो मेसोपोटामिया के नॉर्थ वाले हिस्से में कौन रूल करेगा, आपके असेरियन, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, और इसके साउथ वाले हिस्से में कौन रूल करेगा, आपके बेबीलोनियन। ठीक है, ये दोनों अलग अलग मेसोपोटामिया के डायरेक्शन में रूल करते हैं, ये हम डिस्कस करने वाले हैं। मेसोपोटामिया की अगर हम बात करें, यहाँ पर हिंदी में भी देख सकते हो, अच्छे तरीके से आप ये सारे नोट्स बना सकते हो, मैंने इस तरीके से यहाँ पर किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने आपको क्या बताया, जब आपके अकेडियन साम्राज्य ख़त्म हुआ उसके बाद दो नए आपके साम्राज्य जो जिन्होंने पावर संभाली, दक्षिण की तरफ आपके बेबीलोनियन ने और उत्तर की तरफ आपके असेरियन ने किया। Babylonian Empire पहले ऐसे साम्राज्य का निर्माण करने वाले जो पूरे मेसोपोटामिया को शामिल करेगा। अब इसमें देखो इम्पोर्टेंट क्या है, आगे चलेंगे। जब मैंने आपको पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था आपके मेसोपोटामिया में भी क्या हुआ हमें देखने को मिलेगा, आपके मोनार्की सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, यानी कि यहाँ पर भी आपको राजतंत्र देखने को मिलेगा। ठीक है, सिर्फ आपके हड़प्पा में हमें मोनार्की नहीं देखने को मिलता, बाकी आपके इजिप्ट हुआ, चाहे मिस्र हुआ, चाहे चाइना हुआ, इन सब में हमें मोनार्की सिस्टम देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जब ये एम्पायर आ ही गया है, अब समझने वाली बात है, इसमें बहुत सारे रूलर्स भी आए, बहुत सारे, जिसमें से सबसे इम्पॉर्टेंट जो किंग आपको देखने को मिलेंगे वो है हमूराबी। अब हमूराबी मैं आपको बता दूं, ये Babylonian Empire के सिक्स्थ रूलर थे। कौन से नंबर के रूलर थे? सिक्स्थ नंबर के। ठीक है, लेकिन वही बात आती है कि आपके Babylonian Empire के फाउंडर कौन थे, यानी कि आपके इसकी स्थापना किसकी की थी, पहले हम वो बात कर लेते हैं। ठीक है, देखो अगर हम बात करते हैं कि आपकी Babylonian Empire के जो फाउंडर हैं उनका नाम था आपके सुमू अबूम। ठीक है, नोट कर सकते हैं आप सभी, सुमू अबूम ने आपके इस बेबीलोनियन डायनेस्टी की स्थापना की थी। कब की थी तो लिख सकते हैं आप सभी टाइम पीरियड 1894 से 1881 ईसा पूर्व यानी बीसी का टाइम पीरियड था। ठीक है, इन्होंने आपके बेबीलोनियन की स्थापना करी थी। और मैंने भी आपको बताया जो किंग हमूराबी है ये आपके Babylonian Empire के सिक्स्थ नंबर के रूलर थे। ठीक है, इनका टाइम पीरियड था, आप देखोगे तो 1792 से 1749 ईसा पूर्व का इनका टाइम पीरियड है। और अगर हम बात करें आपके Babylonian Empire के सबसे पावरफुल जो राजा हमें देखने को मिलते हैं वो कौन थे, आपके हमूराबी। अब जब मैंने आपको पहले भी कई वीडियोस में ये ऑलरेडी डिस्कस में कर चुकी हूँ और एक ही चीज़ मैंने सबको बताई है कि यहाँ पर जब राजा रूल करता है तो उसका एक काम क्या होता है कि अब वो अपने साम्राज्य को क्या करेगा, उसका विस्तार करना शुरू करेगा, उसका एक्सपेंशन, उसका एक्सटेंशन करना शुरू करेगा। तो अब आपको विस्तार करना है, तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे आपके जो हमुराबी है ना, अब जब राजा इसने बनना ये इसने शुरू किया, यहाँ पर लिखा हुआ भी है, the baby the city of Babylonian had been a city state in Mesopotamia for many years. तो बेबीलोनियन भी आपके कई सालों तक मेसोपोटामिया में इसने रूल किया था। जैसे कि आपका एकेडियन एम्पायर जब ख़त्म हुआ उसके बाद बेबीलोनियन ने यहाँ पर बहुत लंबे समय तक रूल किया साउथ में, जो कि मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। उसके बाद इस सिटी को किसने टेक ओवर कर लिया था, आपके एमोरॉइड्स आए। अभी मैं इसके बारे में भी आपको बताऊंगी। तो एमोरॉइड्स द्वारा यहाँ पर इस सिटी को बसाया गया था। ये आपके एक छोटे छोटे ट्राइबल्स ग्रुप्स थे, ठीक है। 1792 में अभी मैंने आपको बताया शहर की सत्ता में वृद्धि शुरू हो गई जब राजा हमुराबी ने गद्दी संभाली। अब जब आपके 1792 में हमुराबी राजा बने तो अब ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था और इन्होंने क्या करा, बेबीलोनियन शहर को यहाँ पर लंबे समय तक शासन किया था और अच्छा खासा विस्तार भी किया था, याद रखना, ठीक है। इन्होंने क्या करा कि अब इसने अपने राज्य को बड़ा करना चाहा और इन्होंने बहुत सारे जगह को कॉन्कर कर लिया, बहुत सारे, ठीक है। उसके साथ साथ और कौन से आपके अशेरियन नॉर्थ वाला ऐसा, क्योंकि Babylonian Empire जो है वो आपका मेसोपोटामिया का साउथ वाला पार्ट है, लेकिन हमुराबी ने क्या किया, आपके नॉर्थ वाले एरिया को भी कॉन्कर कर लिया था, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पर हमुराबी ने जब आपके पूरे साउथ को तो जीता ही जीता और आपके नॉर्थ मेसोपोटामिया को भी अपने अंडर में कर लिया था जब ये राजा बना था। और इसने जब ये राजा बना तो उसके बाद इसने क्या करा, अपनी खुद की डायनेस्टी बना ली, ठीक है। और जब खुद की डायनेस्टी बना ली तो हमुराबी के आप देखोगे फिर इनके डायनेस्टी में इनका जो सबसे पहला राजा बनता है उनका नाम था आपके समसू इलूना, ठीक है। समसू इलूना है जो यहाँ पर सबसे पहले रूल कर रहे थे। इनका टाइम पीरियड है 1749 से 1712 बीसी। इन्होंने आपका ये अब जो पूरा साम्राज्य है इसका विस्तार इन्होंने किया, ठीक है। और जब ये राजा बने तो ऑब्वियस सी बात है ये भी अच्छा खासा विस्तार करेंगे, तो इन्होंने भी बहुत सारे एरिया को कॉन्कर किया था और बेबीलोनियन में इसमें क्या करा था, शामिल किया था। इसीलिए इस पीरियड में आप देखोगे इसको और क्या कहा जाता है, आप इसको जानते हो एंशंट Babylonian Empire के नाम से। किसके नाम से? एंशंट Babylonian Empire के नाम से हम इसको जानते हैं। इसे आप प्राचीन बेबीलोनियन साम्राज्य के नाम से भी आप इसको जानते हो, क्योंकि समसू इलूना के बाद मैंने आपको बताया आपके यहाँ पर हुआस आपको देखने को मिलते हैं। बेबीलोनियन मैंने आपको अभी देखा कि मेसोपोटामिया के दक्षिण यानी कि आपके साउथ वाले पार्ट में इन्होंने अपनी डायनेस्टी बनाई और इनका पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, इनका प्रशासन आपको इसी तरफ देखने को मिलेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर जो आपके बेबीलोनियन का जो वर्ड है, आप ये बेबीलोनियन वर्ड देख रहे हो ना, ये आपके किससे बना है, ये बना है आपके ईश्वर का द्वार, ठीक है, गेट ऑफ दी गॉड, ईश्वर का द्वार इसका मतलब है बेबीलोनियन का, जहाँ से इन्होंने इसका नाम रखा है। यहाँ तक क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ेंगे। तो मैंने अभी आपको बताया कि बेबीलोनियन शहर आपका बस चुका है, सिक्स्थ नंबर के राजा आपके हमूराबी है। अब जब ये राजा आया, इसने हम्मुराबी के शासन में बेबीलोनियन शहर दुनिया का सबसे शक्तिशाली शहर बन गया था, क्योंकि मैंने आपको बताया अच्छा खासा विस्तार इसी हम्मुराबी ने किया था। ठीक है, यूफ्रेट्स नदी के तट पर स्थित नए शहर विचारों और उत्पादों को एक साथ लाने वाला एक प्रमुख व्यापार केंद्र था। मैंने आपको पहले भी बताया था कि मेसोपोटामिया के, अगर आपने जिन्होंने वो वीडियो देखी है उनको अच्छे तरीके से पता है कि आपके मेसोपोटामिया के जो लोग हैं उन्होंने किसके किसके कौन से रिवर के थ्रू ट्रेड किया था, यूफ्रेट, तिग्रेस से ना करके यूफ्रेट से किया था। उसका कारण, उसका रीज़न मैंने क्या बताया था मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो यहाँ पर ये यूफ्रेट्स के थ्रू इसी के आसपास आपका एग्रीकल्चर का काम करते थे, ट्रेड भी इसी रिवर के थ्रू करते थे और यहीं पर लोग आसपास सेटल भी हुए थे। ठीक है, उसके बाद आपके बाबुल उस समय दुनिया का सबसे बड़ा शहर भी बन गया था, जिसमें ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं टू हंड्रेड थाउजेंड से अधिक लोग अपने चरम पे थे। तो इतने लोग यहाँ पर सेटल होते हैं और यहाँ पर अधिक लोग आपके किस पे होते हैं, पीक पर होते हैं, चरम पर होते हैं। शहर के केंद्र में एक बड़ा मंदिर था जिसे आप चिगगुटराट के कहा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जिगारुत आप जिसको कहते हो, तो जिगारुत आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मेसोपोटामिया में एक मंदिर है, टेम्पल है, ये हम पहले भी देख चुके हैं, जिसको क्या कहा जाता है, जिगारत कहा जाता है। ये मंदिर सम्राट सीट्स के साथ एक पिरामिड जैसा दिखता था और पुरातत्वविदों का मानना था कि ये 300 फीट लंबा था। ठीक है, फाटकों से शहर के केंद्र की ओर जाने वाली एक चौड़ी सड़क थी। ये शहर अपने बगीचों, महलों, मीनारों, कलाकृतियों के लिए भी प्रसिद्ध था। ये देखना एक अद्भुत दृश्य रह गया। इस शहर साम्राज्य का सांस्कृतिक केंद्र भी था। यहाँ पर कला, विज्ञान, संगीत, गणित, खगोल विज्ञान, साहित्य फलने फूलने में सक्षम थे। यानी कि आपके Babylonian Empire जो साउथ में, साउथ के मेसोपोटामिया में रूल कर रहा था, अच्छा खासा एक्सपेंशन किया था। और यहाँ पे इसका culture, art, science, music, mathematics, ये सारी चीज़ अच्छी खासी फ्लोरिश हो रही थी। कब? बेबीलोनियन में अच्छा खासा जब आपके हमूराबी रूल करते हैं। अब उनके आगे भी बात करते हैं कि हमूराबी आप सभी ने पढ़ा है तो उनके कोड के बारे में भी जानते हो। ठीक है, हमूराबी कोड के बारे में सबने सुना है, सबको पता है। तो हमूराबी ने अपना एक कोड बनाया था, तो मैं पहले आपको दिखा देती हूँ, वो कुछ इस तरीके से दिखता है। ठीक है, ये हमूराबी कोड है। अब इसमें क्या है ये आपको जानना ज़रूरी है। Babylonian Empire है, अगर आप ये ना लिखो तो बात तो बनेगी नहीं, तो बात कैसे बनेगी उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि आपके हमूराबी कोड जो दिया था, जब हमूराबी यहाँ पे रूल कर रहे थे, तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपना कोड दिया। ठीक है, आपको हमूराबी राजा हमुराबी ने हमुराबी कोड नामक दृढ़ कानूनों की स्थापना की। तो ये हमुराबी जो कोड दिया था, इसमें उन्होंने एक लॉ दिया था, कानून बनाया था। इतिहास में ये पहली बार था कि जब कानून लिखा गया था। इससे पहले जितने भी रूलर्स यहाँ पे आके रूल करके गए उन लोगों ने किसी में भी लॉ नहीं बनाया था, कोई भी कानून आपको देखने को नहीं मिलता। लेकिन जो आपके हमुराबी हैं, जो आपके सिक्स्थ रूलर थे Babylonian Empire के, जो मैंने अभी आपको बताया, इन्होंने अब यहाँ पे पहली बार आपको इन्होंने क्या बनाया, आपके लॉ बनाया, ठीक है। ये मिट्टी की गोलियों और पत्थरों के ऊंचे खंभों पर दर्ज किया गया था, जिन्हें आप स्लेट भी कहते हैं, ठीक है। हमुराबी के कोड में कितने दो सौ बयासी यानी 282 लॉ, यानी कितने 282 लॉ यहाँ पर शामिल थे। उनमें से कई काफ़ी विशिष्ट थे, लेकिन समान परिस्थितियों में उपयोग किए जाने वाले दिशा निर्देशों के रूप में थे। वाणिज्यिकों के नियंत्रित करने वाले कानून जैसे कि आपके मजदूरी, व्यापार, किराए की दरें, दासों जो आपकी स्लेव्स की बिक्री, आपकी संपत्ति की चोरी या क्षति के दंड का वर्णन करने वाले आपराधिक व्यवहारों को नियंत्रित करने वाले कानून थे। यहाँ तक कि वह गोद लेने, विवाह, तलाक को नियंत्रित करने वाले कानून भी थे। तो यहाँ पर आप देखोगे हमुराबी ने सारे जितने भी रिलेटेड आपके लॉ होते हैं ना, चाहे आपकी कितनी सैलरीज आपको मिलनी चाहिए, क्या ट्रेड आपकी से आपका रेंटल रेट क्या होना चाहिए, स्लेव्स आपको पता है बहुत ही आम बात है, ठीक है, स्लेव्स जो उस समय खरीदे और बेचे जाते थे, आपके कोई भी क्रिमिनल बिहेवियर, अडॉप्शन हो, मैरिज हो, डाइवोर्स हो, सारे इस कोड में सारे से रिलेटेड आपके कानून बनाए गए थे हमुराबी के थ्रू, ठीक है। अब इसमें डिटेल में यहाँ पर देखो इसमें क्या-क्या बताया गया था आपके हमुराबी कोड में, बहुत ध्यान से समझना। अगर हम बात करेंगे आपके हमुराबी कोड के अंदर, ठीक है, द कोड ऑफ हमुराबी, तो यहाँ पर आँख के बदल के आँख शैली के एक अच्छी तरह से जाने वाली, लेकिन ये हमुराबी देवताओं और उनके द्वारा शामिल लोगों के बीच संबंधों की प्रकृति को निर्धारित करती है। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना याद रखना कि हमुराबी कोड में यहाँ पर कानून बनाया गया है, ठीक है। आपके हमुराबी कोड में क्या है कि हमुराबी के विचार में देवताओं ने उसे अपने साम्राज्य पर दया के कुछ स्तर के साथ शासन करने के लिए भेजा था। संहिता की प्रस्तावना कहती है कि तब अनु और बेल यानी दोनों देवताओं ने मेरे नाम से पुकारा। हमुराबी ऊंचा राजकुमार जो ईश्वर से डरता था, भूमि में धार्मिकता का शासन लाने के लिए दुष्टों और दुष्टों को नष्ट करने के लिए करता था कि बलवान कमजोरों को हानि न पहुंचाए। ये लाइन भी किसने बोली है, एल डब्ल्यू किंग ने, ठीक है। यहाँ पर ओवरऑल देखोगे तो हमुराबी ने क्या करा है, आपकी वुमेन से रिलेटेड भी इसमें सारी चीज़ें बताई हुई, उनसे रिलेटेड भी जो भी लॉ बनाए गए, कानून बनाए गए, वो सारा कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। Women did not always receive equal treatment to man under Hammurabi code. तो ये आपको पता ही है, सोसाइटी के अंदर पहले यहाँ पर क्या था कि महिलाओं को हमेशा पुरुषों के बराबर इलाज नहीं मिला, यानी कि इसमें भी आपको जो वुमेन्स की सिचुएशन अच्छी नहीं थी। एक ऐसा कानून रहता है कि यदि किसी पुरुष की वजह से किसी पुरुष की पत्नी की उंगली उठाई गई तो लेकिन वह किसी अन्य पुरुष के साथ संभोग करते हुए नहीं पकड़ी गई तो वह अपने पति की खातिर नदी में छलांग लगा देगी।
ये सारी बात तक यहाँ पर कही गई है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, वुमेंस की सिचुएशन हमें इसमें अच्छी खासी देखने को नहीं मिलती है। हाउएवर, हालांकि अगर आप देखोगे कोड में ऐसे नियम थे कि जो महिलाओं की सुरक्षा करते थे। जैसे कि आपको एग्जाम्पल दिया जाए, अगर कोई भी इंसान अपनी पत्नी को तलाक दे देता है तो उसके उसका दहेज वापस देना पड़ता था। ये सारे कानून भी बनाए गए थे। अगर कोई भी यहाँ पे डाइवोर्स लेता है तो यहाँ पर जितनी भी चीज़ें आपकी मैरिज में, शादी में जो मिली होंगी वो सारा कुछ उन्हें वापस करना होगा और उसे अपनी कुछ ज़मीन भी देनी पड़ती थी, यानी आपको अपनी प्रॉपर्टी भी देनी पड़ेगी। और दूसरे नियम में ये निर्धारित किया गया कि एक विधवा महिला को विरासत में मिलना चाहिए और अविवाहित महिला को अपने पिता की मृत्यु के बाद अपने भाइयों के भी साथ में क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए। यानी कि वुमेंस के लिए भी यहाँ पर बात हुई है कि आप अगर किसी ने डाइवोर्स लिया तो उसकी सारी चीज़ें आप वापस दोगे और अपना प्रॉपर्टी का हिस्सा भी दोगे। और बाई चांस अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो यहाँ पर आपके उनके फादर की डेथ के बाद भाइयों के साथ साथ उसे भी क्या मिलेगा, आपके प्रॉपर्टी का राइट्स दिया जाएगा ताकि वो भी रह सके। तो ये सारा कुछ इनके आपके हम्मुराबी कोड के अंदर देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत आपको इसमें बताना है। अब जब हम हम बेबीलोनियन पढ़ रहे हैं तो चलिए ज़रा बाकी के भी बात कर लेते हैं। ओके, बेबीलोनियन किंग के बारे में आगे बढ़ने से पहले मैं बता देती हूँ, मेरे Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram Channel, दो Telegram Channel है, एक आपके डाउट के लिए, दूसरा पीडीएफ के लिए, तो दोनों Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है या नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहते हो सारा कुछ आप वहाँ बता सकते हैं। उसके साथ साथ कोई भी जितने भी स्टूडेंट यहाँ मेरी वीडियोस देख रहे हैं, मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए, Paid Classes also अवेलेबल। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और हिस्ट्री आपके पास सब्जेक्ट हो, चाहे आप इग्नू के लिए कर रहे हो, चाहे आप बीए के स्टूडेंट हो, एमए के स्टूडेंट हो, ठीक है, कोई भी, चाहे आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, Paid Classes लेना चाहते हो तो अवेलेबल है। WhatsApp नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप WhatsApp नंबर के थ्रू Paid Classes के बारे में पूछ सकते हैं। तो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको सारा कुछ कराया जाएगा, चाहे आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो चाहे हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हो, ठीक है। ये थी एक छोटी सी इंफॉर्मेशन। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बेबीलोनियन किंग के बारे में अगर हम बात करें, आफ्टर 612 ईसा पूर्व के बाद बेबीलोन के राजा, अब देखो यहाँ पर आपके नबोपोलेश्वर और नबूकदनेस्सर सेकंड असुर साम्राज्य के अधिकांश हिस्से पर दावा करने में सक्षम थे और उन्होंने बड़े पैमाने में बेबीलोन का पुनर्निर्माण किया। यहाँ पर आपके इन्होंने क्या किया, Babylonian Empire ने वापस से खड़ा किया, रीबिल्ड किया, क्योंकि मैंने आपको बताया यहाँ पर देखो अब क्या होगा, यहाँ पे आपके हित्तीज यानी हित्ती जो है वो आक्रमण करने वाले, अटैक करने वाले। कब किया था उन्होंने, 1600 बीसी के आसपास।
ठीक है, ये वो टाइम आएगा जब आपका Babylonian Empire जो है वो ख़त्म होने वाला होगा, साम्राज्य जो अब क्या होगा, अब वो डिक्लाइन होना शुरू करेगा। लेकिन आपके नबूकदनेस्सर द्वितीय ने क्या करा, आपके छठी शताब्दी में बाबुल का पुनर्निर्माण किया, दोबारा से अपने एम्पायर को खड़ा किया था और ये मेसोपोटामिया की सबसे बड़ी प्राचीन बस्ती भी बनी थी उस टाइम पर। केंद्रीय जिगरुट टावर सहित किले की दीवारें और विशाल महलों और धार्मिक इमारतों को भी दो सेट थे। यहाँ पर जो आप देख रहे हो, आपकी जो बिल्डिंग बनाई गई, रिलीजियस बिल्डिंग, आपके जो पैलेसेस बनाए गए, फोर्टिफाइड वॉल्स बनाई गई, वो भी सब कितने बड़े बड़े थी। अच्छा खासा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि Babylonian Empire में सबसे बड़ा सेटलमेंट आपको उस समय पर देखने को मिलेगा जब आपके ये राजा थे, ठीक है। और आपके नबूकदनेस्सर को आपके किसके नाम से जाना जाता है, हैंगिंग गार्डन के नाम से ये फेमस थे। वन वर्ड अगर आपसे पूछ ले जाए तो याद रखना, हैंगिंग गार्डन आपको नबूकदनेस्सर को ये फेमस थे कि निर्माण का श्रेय भी दिया जाता है। हालांकि आखिरी बेबीलोनियन राजा तो जो थे वो कौन थे आपके लास्ट रूलर, अभी मैंने आपको यहाँ पर लिखवा दिया, नाबोडियस को फारस में साइंस द्वितीय ने हराया था, देश के विशाल एकेडियन फारसी साम्राज्य में शामिल कर दिया गया था, ठीक है। यहाँ पर आपको मैंने बता दिया कि आपके सबसे पहले रूलर Babylonian Empire के कौन थे, याद होगा अभी ऊपर बताया था, सुमु अबूम, ये आपके फाउंडर थे। और जो अभी मैंने Babylonian Empire के लास्ट रूलर बताया है वो भी कौन थे आपके, नोबिनेडस, ये थे। आगे बढ़ते और आगे की स्टोरी मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर देखो क्या होता है, क्योंकि अब धीरे धीरे आपका ये एम्पायर डिक्लाइन होने पर आएगा। लीक ने उल्लेख किया था कि 1894 ईसा पूर्व पर उर, आपको भी पता है उर क्या है, आपका शहर है, मेसोपोटामिया का सबसे पहला शहर जो आपकी सुमेरियन ने बनवाया था, सुमेरियन का सबसे पहले। ये शहर भी कैसे बना था, जितना भी उन्होंने लूट पाट करके जो भी पैसा जीता था, जो भी खजाना रखा था अपने पास, उससे इन्होंने ये उर शहर, उर सिटी बनवाया था, ये आपको याद रखना है। उर आधारित साम्राज्य के ढह जाने के बाद बाबुल को सामू अबूम, मैंने अभी आपको बताया ना सामू अबूम, जिसे आप सुमू अबूम भी कहते हो, जो मैंने इसके फाउंडर बताया, नाम के एक व्यक्ति ने जीत लिया था। वह एक एमोराइट्स थे जो आधुनिक सीरिया के आसपास के क्षेत्र में सेमेटिक भाषा लोगों का सदस्य था, ठीक है। तो ये आपके मॉडर्न सीरिया के यहाँ पे आसपास रहते थे, सेमेटिक एक आपका छोटा सा ग्रुप था, उन्हीं के साथ रहते थे, उन्होंने इसका फाउंडर किया, मैंने भी आपको बताया। उसने बाबुल के एक छोटे से राज्य में बदल दिया जो शहर के आसपास के क्षेत्र से बना था। बाबुल तब इसी तरह से बना रहा जब तक कि आपके जो छठा राजा बाद में हम्मुराबी जब आया ना, तब तक आपके वो ये इस पे थ्रोन पे नहीं बैठा, क्योंकि मैंने आपको बताया सिक्स्थ नंबर का राजा जो आपको हम्मुराबी है, मेन रूलर यही था आपके Babylonian Empire का। इससे पहले कोई भी कानून यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलते। शहर के भाग्य पर उनका बहुत प्रभाव, बड़ा प्रभाव पड़ा और एक बार राज्य को एक महान साम्राज्य में बदल दिया गया। एक छोटा सा बेबीलोनियन जो आपका था उतना बड़ा एम्पायर बन चुका था, जो आप यहाँ देख सकते हो। अब बारी है थोड़ी एंडिंग करने की।
जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि आपके हिट्टिटाइज ने, जो आपकी हित्ती थे, उन्होंने आक्रमण कर दिया, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको याद रखना। तो यहाँ पर आपके 1600 में आपके किसने अटैक कर दिया था, आपके हित्तियों ने अटैक कर दिया था, जिससे अब जो आपका एंशिएंट Babylonian Empire है, जो आपका प्राचीन बेबीलोनियन साम्राज्य है, वो ढहने लगा था, ठीक है। इसके बाद तुरंत आपके जो कबीले के समूह आपके कैसाइट्स जो हैं ये आ जाते हैं, ठीक है, ये आते हैं और इन्होंने क्या करा, अपने अब जो मेसोपोटामिया का साउथ वाला हिस्सा है, यानी आपका जो Babylonian Empire है, इस पे रूल करने, इसकी सारी सत्ता कौन संभालने आ गए, आपके कसाइट्स आ गए थे, ठीक है। आपके कसाइट्स जो आए थे, इससे पहले कसाइट्स अगर हम देखें कहाँ रहते थे, तो ये आपके जैग्रोस माउंटेन पे रहते थे, ठीक है। जैग्रोस माउंटेन पे पहले उसकी पहाड़ियों पे ये लोग सेटल थे, लेकिन उन्होंने जब देखा कि हित्तियों ने आपके यहाँ पर अटैक कर दिया Babylonian Empire पे, तो यहाँ पर उन्होंने इस समय इसका फ़ायदा उठाया। किसने, आपके कसाइट्स ने, ठीक है। तो मेसोपोटामिया में अब एक नया रूल आपको देखने को मिलेगा, तो वो है आपका 1595 से आपका 1157 बीसी के आसपास आप देखोगे तो कसाइट्स ने इतने लंबे समय तक आपके मेसोपोटामिया के साउथ में अच्छा खासा रूल किया। तो यहाँ पर अभी मैंने आपको बताया कोई भी राजा यहाँ आएगा रूल करेगा तो उसका काम है विस्तार करना, लेकिन कसाइट्स ने यहाँ पर आकर के कोई भी एक्सपेंशन नहीं किया, कोई भी विस्तार नहीं किया। ऐसा क्यों? क्योंकि उसको घोड़े यानी घुड़सवारी का बहुत ही ज़्यादा शौक था, ठीक है, घोड़े पालने का भी बहुत ज़्यादा शौक था, तो और वो ज़्यादा ही घोड़े बहुत इसे पसंद थे, तो इसी ने अपना सारा टाइम उसी में निकाल दिया, विस्तार इसने किया ही नहीं था, ठीक है। तो ओवरऑल आपके देखोगे कसाइट्स ने 1350 बीसी तक अच्छी खासी दक्षिण तक ही कोई एक्सपेंशन किया नहीं, साउथ तक बना रहा। ओवरऑल आपके उसी समय पर क्या होता है, आपके ये एम्पायर जो है डिक्लाइन होगा, क्योंकि अब आपके असेरियन रूल करने वाले, ठीक है, क्योंकि आप अपने एम्पायर को अगर विस्तार नहीं करोगे सामने वाला आपका ईजिली से अटैक करके ख़त्म करेगा। हम्मुराबी का साम्राज्य नहीं चला, तो उसके बाद 1750 ईसा पूर्व में उनकी मृत्यु के बाद आपको देखने का पड़ेगा कि वो डिक्लाइन होने लगता है। फिर मैंने आपको बताया 1595 में हित्तियों के शासक हित्तियों ने अटैक करा, मैंने आपको बताया उसमें आपके जो रूलर है मुर्सी फर्स्ट अनातोलिया के लोगों को बाबुल को बर्खास्त कर दिया, जिसमें हम्मुराबी के उत्तराधिकारी का शासन जो है ख़त्म हो चुका था। उसके बाद इतिहासकार के अकॉर्डिंगली ऐसा बताया जाता है कि यहाँ पर आपके जो बेबीलोनियन के जो देवता हैं वो बन जाते हैं। देखो असेरियन रूल यहाँ पर अब रूल करेंगे, कसाइट्स नामक लोग आए, उन्होंने यहाँ पे रूल करना शुरू कर दिया था, लंबे समय तक रूल किया। आपके लीक के मुताबिक आपके उनके अच्छे घोड़े तक पहुँचती और उनके उन्हें सैन्य लाभ भी मिला था। विजय के बाद कसाइट्स ने बाबुल के लोगों पर जीत हासिल करने के लिए प्रयास किया। पॉलिस ने क्या लिखा, वह प्रमुख देवता मृदुक की मूर्ति को वापस ले आए, उन्होंने हित्तियों ने चुरा लिया था और बाबुल ने अपने पंथ को बहाल कर दिया। कसाइट राजाओं ने बेबीलोनियन के देवताओं के मंदिर का जीर्णोद्धार किया, जिसके उनके स्वयं देवताओं का बहुत कम प्रभाव पड़ा। तो ओवरऑल क्या हुआ, Babylonian Empire अच्छा खासा रूल किया। उसके बाद हम्मुराबी जो ख़त्म, उनकी डेथ होने के बाद आपके हित्तियों ने, हिट्टाइट्स ने अटैक करा था, ठीक है। ये जो आपके मुर्सी फर्स्ट थे, इसका फ़ायदा उठाया आपके कसाइट्स ने, और यहाँ पर इन्होंने फ़ायदा उठाकर अब आपके बेबीलोनियन के साउथ में, आई मीन मेसोपोटामिया के साउथ में जो आपका Babylonian Empire है, अब इन्होंने यहाँ पर रूल करना शुरू करा। उन्हें मैंने आपको बताया कि घोड़े के बहुत ही ज़्यादा उन्हें इंटरेस्ट था, तो एक्सपेंशन उन्होंने विस्तार किया नहीं। तो इस तरीके से क्या होता है, आपका Babylonian Empire जो साम्राज्य जो वो ख़त्म हो जाता है। इसके बाद आपके अब कौन रूल करेंगे, देन अब शुरुआत होगी आपके नॉर्थ के असेरियन एम्पायर, क्योंकि जिस समय आपके साउथ में Babylonian Empire रूल कर रहा था, उसी समय असेरियन आपके नॉर्थ में रूल करने वाला है। तो इसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में कराने वाली हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेबीलोनियन। तो चलो आपके टेन मार्क्स में आता है अगर आप इग्नू के स्टूडेंट हो, बाकी आप अदर एग्जाम में करो तो ट्वेंटी मार्क्स तक आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी, सारी चीज़ क्लियर हुई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। कोई भी डाउट कोई भी क्वेरी है तो आप लोग पूछ सकते हैं। History Edupoint Instagram handle है, आप लोग मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। कोई भी डाउट कोई भी क्वेरी पूछ सकते हैं, और आपको नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर चाहिए वो सारा कुछ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.